नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल ए भी किलासेस में आपका स्वागत है आज का सब्जेक्ट है इंजिनियरिंग ड्रोइंग जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूँ फिरी एंड ड्रोइंग एंड कर्ब से रिलेटेड लगबग 25 अबजेक्टिव कुष्चन यदि आप इन सभी कुष्चन को समझना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखें और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे फ्रेंड जिन्होंने अभी तक हमार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें वेल आइकोन पर क्लिक कर लें जिससे इस तरह के आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सकें अब चलते हैं आज के कुष्चन स्टार्ट करते हैं पहले कुष्चन मे answer बताऊंगा कि आप सबी लोग इस तरह की simple question जानते हैं तो तीन या तीन से अधिक रेखाओं या फिर जो भी हमारी side होती है उससे मिलकर जो भी आकृति बनती है जो भी plan figure बनता है उससे बोलते है polygon क्या बोलते है polygon भाववज हिंदी में बोलते हैं तो अब next question में लिखा हुआ है जो यहाँ पर ही diagram बना हुआ है इसमें हमें पैचानना है हिंदी में सब्ट भुज इंग्लिस में बोलते हैं heptagon की कौन सी आकृति है तो सब्ट भुज का आपको बाटर समन में आ रहा होगा कि साथ भजाओं से मिलकर बनी हुई आकृति यहाँ पर कौन सी है सब्ट मींस साथ भजाओं से यहाँ पर देखेंगे आप सी वाले option में एक कैसे काउंट करते हैं 1234567 इस साथ भजाओं से मिलकर बनी हुई है इसको बोलते हैं सब्ट भुज इसका जो answer हो जाएगा अगर मैं टिक करूँगा तो कौन सा हो जाएगा सी वाला option जी यह correct हो जाएगा इस पर मैं टिक कर देता हूँ अब इस तरह के और भी question पूछे आ सकते हैं तो उस पर मैं थोड़ा सा discussion करते हूँ अगर कोई आकिरती इस तरह की बनी हुई है जैसे इसमें कितनी 1,2,3,4,5 इसमें 5 बुजाएं तो इसको बोलें हम pentagon इंग्लिस में और हिंदी में 5 बुज यहा पर इसमें देखेंगे एक,दो,3,4,5,6 तो इसमें 6 बुज आएं तो इसको बोलतें के 60 बुज या फिर hexagon इ अगर ऐसी नो भुजाएं तो उसको बोलते हैं ना भुज या फिर नो ना गौन नेक्स्ट है इसलिए अगर सकी क्यासी दस भुजाएं तो उसको बोलते हैं दस भुज या फिर डेका गौन और ग्यारा भुजाएं तो उसको बोलते हैं अन डेका गौन या फिर क्या बोलते है एंदी में एका दस भुच और अगर 12 भुजा है तो उसको बोलते यह डियूद यूद डेकागोन दाद सब भुज मतलब ऐसे अगर 12 भुजा है तो बोलेंगे यूद यूद डेकागोन इस तरह की आकृति न स्टरह की और पूछी आ सकती है अब चलतें next question की ओर इस तरह next question में लिखा हुआ कि यह जो यहाँ पर diagram में दिये हुए इन्हें बोलते हैं polygon लेकिन polygon में जो sides बनी हुए अगर किसी side में कितनी जो यहाँ लिखा 9 अगॉन 9 अगॉन है तो कौन सा इसमें 9 अगॉन होगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छेर, साथ, आट, नो मतलब बी वाला option हो जागा जिसमें कितनी बोजाएं 9 बोजाएं तो हमारा बी वाला option correct हो जाएगा इस तरह next question में लिखा हुआ है सामान हेप्टाकॉन की बोजाएं होती है और normal हेप्टाकॉन है नॉर्मल हेप्टाकॉन हेप्टाकॉन मतलब होता है जिसकी साथ बोजाएं हो जिसकी साथ बोजाएं हो जिसकी साथ बोजाएं है साथ बोजाएं मतलब सेविन हेप्टाकॉन की कितनी बोजाएं होती है सेविन बोजाएं होती है इस तरह एक और भी question है, उनको देख लेते हैं, next question में लिखा हुआ है, सम्तल आकरती, मनला plan figure की चार से ज़्यादा भुजाएं होती है, मनला plan figure है, उसकी चार से ज़्यादा भुजाएं, उस सब भी भुजाओं, जो भी कौन बनते हैं, बीच के उनके अंगल बनते हैं, कैसे एक दूसरे से बरावर हैं, तो सम्तल आकरती का नाम क्या होगा, तो वह है plan figure का नाम क्या होगा, तो हम जानते हैं, जैसे हमने बताया था, तीन या चार से आदिक भुजाओं से मिलकर बनी होगी कोई भी आकरती, उसको बोलते हैं, polygon, हमारा इसका क्या हो जाएगा, simple polygon, हमार से जाना था, एक question repeat हो गया, जो मैंने starting पूछाता है, सब तो मतलब इसकी 7 बुजाएं होती, तो यहाँ पर देखें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, इस C वाला option correct हो जाएगा, जो कि मैं starting में भी question बता चुका हूँ, next question हमें लिखा है, heptagon में कितनी बुजाएं होती हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, जो लिखा था, उसमें हमारे अंकोर में पूछ लिया गया, तो इसका क्यों से C वाला option correct हो जाएगा, next question हमें लिखा, एक बहुच के आंतरी कॉर्ण, मतलब इंटरनल एंगल, एंड वायरी क मतलब external angle का योग होता है, कितना होता है, कोई भी एक polygon बना हुआ है, जिसके अंदर का कॉर्ण और बाहर का कॉर्ण, अगा जोड दिया जाए, तो कितना angle बनता है, हम जानते हैं, पूरी एक नीचे की line बन जाती, तो एक line अगर खीच दिया है, उसका पूरा angle जोड दिया ज जो भी उसके adjustment संगलन कौन बोलते हैं, मान होता है, इस side of an octagon is equal to the value of the adjust angle, जो उसके side का बरावर का angle होता हुआ है, कितने angle प्योड़ा जाता है, ठीक है, तो अष्ट बुच की बात कर रहा है, याद रखे है, अष्ट बुच मनला, octagon, तो octagon की बात का है, तो इसका जो angle होता 45 degree बरावर, next question में लेका, जो यहाँ पर आकृती बने हुई, इसके बारे पूचा गया, which method has been used to make the hexagon, यह hexagon बना हुआ है, इसको बनाने के लिए हमें कौन सी method यूज़ करने पड़ी, तो यहाँ पर आर्क टाइप के लगए, आपको देख रहा हूँगे, इसको हमने आर्क म मतलब जानते होंगे, आप लोग, ellipse बोलते हैं, कि दीग रक्ष, मतलब क्या होता है, जो हमारी major axis से समकौन पर बनी रेखा कहलाती है, मतलब अगर हम कोई ellipse बना रहे हैं, और उसकी जो एक vertex होती है, वहां से हम एक direct line कीशते बीच में, आपने center में देखे होगी, इसमें focus उस जो vertical line है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो आपने सोचा होगा, क्या बोलते हैं, नहीं जानते हैं, तो आपने पढ़ा होगा, जो कर्प्स हैं, उसमें अच्छी सरा है पढ़ा होगा है, कि वह जो सीधी line होती, direct, उसको बोलते हैं, direct tricks, क्या बोलते हैं, direct tricks, तो हमारा कौन सा D वाला option correct हो जाएगा क्या रखिया बोलेंगे direct tricks next question हम लेखा दीग बृत की चाप पर मिलने वाली दीग रख्ट की सुरोग क्याते हैं मतलब कोई हम ellipse बना रहे हैं और ellipse की जो दोनों छोर होते हैं जिस पर दोनों छोर मिलते हैं जब हम curve को मिलाते जाते हैं सारे जो बिंदू कटते हैं जिन उन बिंदू को मिलाते हुए जाते हैं लास्ट में एक जो हमारी लाइन होती है फोकस लाइन उस पर मिलते हैं तो उस बिंदू क्या बोलते हैं फोकस क्या बोलते हैं फोकस बोलते हैं तो हमारा कौन सा सीवाल ओप्चन करेक्ट हो जाएगा इस तरह नेख्ट लिखा तो वैलू ऑप सेंटरिसिटी इमीनस होता है स्मॉल ही दिखा इसका मतलब होता है सेंटरिसिटी और पैरा बॉला के लिए इसकी वैलू क्या होती है तो इन टाइप की वैलू ह के लिए तो इस कर्ड बने है पैरा बॉला के लिए हो जाएगी यहां पर दो अब लिखा इस एंटरिसिटी पूर दा हाइपर बोला हाइपर बोला के लिए इगरीटर देन बन हो जाएगी वह एलिप्स के लिए पूछी आती तो यह वाले बी वाल ओप्शन देखें इलस द बन हो जाए ठीक है इस तो आपको यह भी question समझ में आगा होगे अब चलते हैं next question की ओर next question में लिखा हुआ the perpendicular distance of any point on the curve from the line which is called directrix is equal to its distance from the focus is called curve question में पूछा लिया रहा है एक directrix होती है उससे हम क्या करते हैं इससी दी लाइन खीच देते हैं बीच में जम कोई कर बनाते हैं तो हम उस पर क्या करते हैं focus बना देते हैं focus और एक point बनाते हैं डायरेक्ट पर एक line जहां से हम curve का arc लेते हैं वह जब बीच में होता है अनला focus देखा होगा आपने 2y3 इस तरह हम eccentricity value देती है ठीक है यह पर इस तरह ही देती है जब 2y3 हो हो है 3y4 हो महला एक से less देनो तो हम ellipse होते है ellipse की value रहती है और जब एक से greater देनो तो hyperbola होता है ठीक है e से equal बनो तो हमारा क्या होता है parallel होता है लेकिन जब हम उस line को बनाते हैं तो हम क्या करते हैं एक ऐसा point होता है focus का जब इसकी जो हमारी बाहर की directrix होती है उससे हमारी उसकी दूरी कैसी रहती है equal रहती बरावर रहती है तो उसमें क्या बनता है तो उसमें बोलता है hyperbola बनता क्या hyperbola तो हमारा c वाला option correct होएगा नेक्स कुर्शन लगा है बक्र पर इस्तित दिग्रक्ष से अंतिम बिंदू कहते हैं the end points of the major axis on the curve are called ये end point कहलाता है vertex क्या कहलाता है vertex नेक्स कुर्शन में लिखा हुआ है एक ऐसा बिंदू पत जो किसी समतल में इस प्रकर गति करता है कि उसकी उसी समतल में स्तितिक नाभी एक नियता से दूरियों कानपाथ अच्छा रह सदेव एक से कम होता तो जैसे मैं मैं बताया एक कुर्शन होई हो गया कि इसे एक से कम हो अमेशा बेलू दी रहती है आपने कभी कई वा इसको स्वाल्प किया होगा या कई वा ड्रॉ किया होगा इस तरह के कुछ कुर्शन है और है उनको भी देख लेते हैं नेक्स्ट कोश्चन में लिखा हुआ है जब किसी संकू को काई मनला उसकी जनक करता कुछ क्षिटeleri करती है तो वहां से आकिर्थी बनती है क्या कहला इसको अगर इक लाइन के क्ट किया राता IT तो वहांसे आकिरती बनती है तो के संकू करता रहा दो जो बताना चाहे तो हम ऐसा कुछ भनना रएता है ऐसा ठीक है यह जो रहती है यह जो ऐसी हैं इसको बोलते हैं हम जर्डेर इसको जर्डेर को अगर पैरलल लायन क्या है? मrechtता है इस इस देख नहीं इनके पेरलल अगर ऐसा काटा जाता है इसको, ऐसा कुछ काटा जाता है, इसको ऐसा काटा जाता ह exists आकरती बनेंगे जाम कने ticket शांना चाहिंभी में शायी यह जाया वाह ठेला तो हमरा जाला कंशर करख़प्हटन है लिएक जनारolesome परवला परवला को करता है धेल को सब्सक्राइ alma लिए है कि नाभी से होकर गोजनने वाली तथा नियता की लंबब सरह लेखा कहरा थी नाभी नाभी से होकर गोजनने वाली जो रेखा होती है और किसके लंबब नियता मतलब होता है डायरेक्ट की लंबबद वह तो रेखा होती है इसके नियतमीन से ठाइ बय्क्तिक्स उसके जो लंबबद रेखा होती होने क्या कहलाती है वह तो यह कहलाती है एक्सिस हमारा कुश्म्रिक्टप b-वाला अप्सन करेक्ट होयागा चलते हैं इंटाइस्टिशियल मलब अन्थाइस्पर्सी हमारा कौन सा वजाएगा वी वाला उप्सन करेक्ट हो जाएगा कुछ्छन में लिखा है आती परवला वक्र मलब पैराव वोला जो कार्व है कि किसी भी बिंदू से अनुपरस्त अक्ष की लंबद दूरी क्यलाती है अनुपरस्त अक्ष का मलब होता है वालकनियम की या राडार एंटिननियम या एलेक्ट्रोनिक टांस्मीटर तो किसमें यूज किया था इन सभी में यूज किया जाता तो हमारा कौन सा आल अपधीज वाला अंसर करेक्ट हो जाएगा तो इस तरह की कुछ कुश्चन थे हमारा परफंचता प्रैक्टिस करवाना है अदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और अपने फ्रेंडों में सेर भी करें चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें बेल आइकन पर किलिक कर लें जिससे की इस तरह की नोटिपिकेश आपको वास पहुंच सकें थैंक्यू फ्रेंड्स